सत्ता हस्तांत्र किया उस प्रक्रिया का भी साक्षी हमारा यह सेंटर हॉल है इसी सेंटरल हॉल में भारत के तिरंगे को अपनाया गया हमारे राष्ट्रगान को अपनाया गया और अइतिहांसिक अउसरों पर आज हादी के बाद भी सभी सर्वकारों के दर्मियान अनेक अउसरा आए जब दोनों सदनों ने मिल करके यहां पर भारत के भागे को घढ़ने के पर विचार किया सहमती बनाई और निल्डे भी किये नाइंटिन फिप्टी टू के बाद दुनिया के करीब फॉर्टी बन राष्टा देख्षोने इस सेंट्रल हॉल में हमारे सभी मान्य संसदों को संबोधित किया है हमारे राष्टपती महोदयों के द्वारा ऐटी सिक्स बार यहां संबोधन किया गया है बीते साथ दसकों में जो भी साथी इन जिम्मेवारियों से गुज्रे हैं जिम्मेवारियों को समाली है अनेक कानूनों अनेक संसोधन और अनेक सुधारों का हिस्सा रहे हैं अभी तक लोगसभा और राजसभा ने मिलकर करीब करीब चार हजार से दिक कानून पास किये हैं और कभी ज़रूरत पड़ी तो जॉइंट शैसन के माद्यम से भी कानून पारिद करने की दिशा में रनदिती बनानी पड़ी और उसके तहद भी दहेज रोक्थाम कानून हो कि बैंकिंग सर्विस कमिशन बील हो कि आतंग से लड़ने के लिए कानून हो यह संयूक्त सत्र में पास किये गए हैं इसी ग्रह में पास किये गए इसी संसद में मुस्लिम बहन बेटियों को न्याय की जो प्रतिक्षा थी शाहबानों केस के कारण कुछ उल्टी पाड़ी उल्टी पाड़ी पर चड़ गई थी इसी सदन ने हमारी उस गलतियों को ठीक किया और तीन तलाग विरुद कानून हम सब ने मिलकर के पारित किया कि संसद ने बिते वर्षों में कि ट्रांस जेंडर को न्याय देने वाले कानूनों का भी निर्मान को इसके माध्यम से हम ट्रांस जेंडर के प्रती सद्भाव और सम्मान के भाव के साथ उनको नोकरी शिक्षा स्वास बागी जो सुविधाय हैं एक गरीमा के साथ प्राप्त कर सके इसकी दिशा में हम आगे बड़े हम सभी ने मिलकर हमारे दिव्यांग जनों के लिए भी कि उनकी जरौतों को देखते हुए उनके एश्पिरेशन को देखते हुए ऐसे कानूनों के निर्मान किया जो उनके लिए उजवल भविश्की गारंटी बन रहे हैं कि आर्टिकल 370 हटाने से लेकर विश्य ऐसा रहां जो सायद ही कोई दसक ऐसा होगा कि चर्चा न हुई हो चिंता न हुई हो और मांग न हुई हो कि अक्रोश भी वेक्त हुआ है कि सभाग्रा में भी हुआ सभाग्रह के बार भी हुआ है लेकिन हम सब का सोभाग्य है कि हमें सदन में आर्टिकल 370 से मुक्ति पाने का अलगावाद कि आतंक वाति खिलाब लड़ाई लड़ने का एक बड़ा महतों मुल कादम है कि अरे से महतों मुल काम में मानिय सांसदों की सांसद की बहुत बड़ी भूमी का है जम्मु कश्मीर में इसी सदन में निर्मित हुआ संविधान हमारे पुर्वजों ने दिया हुआ वो महा मुल्य दस्तावेच जम्मु कश्मीर में लागू करते हैं तो इस मिच्ति को प्रणाम करने का मन सब्सक्राइब आज जम्मु और कश्मीर शांति और विकास के रास्ते पर चलने के लिए प्रतिबद्ध हुआ है और नए उमंग नए उत्सा नए संकल्व के साथ जम्मु कश्मीर के लोग आगे बढ़ने का कोई मोकाप छोड़ना नहीं चाहते हैं यह दिखाता है कि संस्त के सदस्चों ने मिल करके संस्त के भवन में कितने महत्वकुन काम किये हैं कि माने साथ सद्गन लाल किले से मैंने कहा था यही समय हैं सही समय है कि एक के बाद एक घटनाओं के तरफ हम नजर करेंगे हर गटना इस बात का गवा दे रही हैं कि आज भारत एक नई चेतना के साथ पुनर जागरत हो चुका है भारत नई उर्जा से भर चुका है और यही चेतना है यूर्जा कि इस देश के कोटी कोटी जनों के सपनों को संकल्प में परिवर्तित कर सकती हैं और संपल संकल्प को परिशम की पराकाष्ठा करकर के सिद्धी तक पहुचा सकती है यह हम देख सकते हैं कि अच्छित प्रणाम अवश्य प्राप्त होंगे हम गती जीतरी तेज करेंगे परणाम उतने जल्दी मिलेंगे अज भारत पांचवी अर्थ वोस्ता पर पहुचा है लेकिन पहले तीन में पहुचने के संकल्प के साथ बढ़ रहा हूं कि अच्छित पर बैठा हूं जो जानकारिया प्राप्त होती है उसके अधार पर विश्व के गर्मान ने लोगों से बात्चीत करता हूं उसके अधार पर मैं बड़े विश्वाद से कह रहा हूं हम में से कुछ लोगों की निराशा हो सकती है लिकिन दुनिया अस्वस्त है कि भारत टॉप फ्री में पहुंचे के रहेगा भारत का बैंकिंग सेक्टर आज अपनी मजबूती के कारण से फिर एक बार दुनिया में सकारात्मक चर्चा का केंदर बना हुआ है भारत का गवर्नेंट्स का मोडल यूपी आई है डिजिडिल स्टेक अजिए ट्वेंटी में देख रहा था मैंने बाली में भी देखा टेक्नोलोजी की दुनिया को लेकर के भारत का नवजवान जिस प्रकार से आगे बढ़ रहा है पूरे विश्व के लिए काउतुग भी है आकर्शन भी है और स्विकृती भी है है हम सब उस ऐसे कालखंड में है मैं कहूंगा हम लोग एक भाग्यवान लोग है ऐसी भाग्यवान समय में हमें कुछ दाईत्व निभाने का आउसर आया है और हमारा सबसे वड़ा भाग्या है कि आज इंजियन एस्परेशन्स उस उंचाई पर है जो शायर पिछले हजार साल में नहीं रहे होंगे गुलामी के जंजिरों ने उसके एस्पिरेशन्स को दबोच के रखा था उसकी भावनाओं को तहस्त नहस्त कर दिया था आजहां भारत में अपने सपने संजो रहा था चुनोतियों से जूज रहा था लेकिन मिलकर गया जहां पहुचे है अब वहां रुकना नहीं चाहता है वह एस्पिरेशनल सुसाइटी के साथ नए लक्ष घणना चाहता है जब एस्पिरेशन सुसाइटी सपने संजोते हो संकल्प लेकर के निकल पड़ी हो तब पुराने कानूनों से मुक्ति पाकर नए कानूनों का अंदिरमान करके उजवल भविश्य के लिए एक मार्ग प्रसस्त करने का दाइत्वां हम सभी साउसदों का सभी शेष होता है एक एक देश्वासी की हमसे अपेक्षा भी है हम जो भी रिफॉर्म करें उसके मून में इंडियन एस्पिरेशन सबसे सर्वोच्पद पर होना चाहिए प्रात्फिक्ता पर होना चाहिए लेकिन मैं है बहुत सोच समझ करके कहना चाहता हूं है क्या कभी छोटे के नवास पर कोई बड़ा चित्र बना सकता है क्या जैसे छोटे के नवास पर बड़ा चित्र नहीं बन सकता है वैसे हम भी अगर हमारे सोचने के नवास को बड़ा नहीं कर सकते तो भव्य भारत का चित्र भी हम नहीं अंकित कर सकते कि पट्यत्तर साल का हमारे पास अनुभव है हमारे पूरवजों ने जो कुछ भी रास्ते बनाएं उससे हमने सीखा है हमारे पास एक बहुत बड़ी विरासत है है कि इस विरासत के साथ हगर हमारे सपने हमारे संकल पजूर जाए हमारा सोचने का दाईरा बदल जाया हमारा कैनाबास बड़ा हो जाए तो हम भी उस भव्य भारत के चित्र को अंकित कर सकते हैं उत तश्वीर का खाका कीच सकते हैं उसमें रंग भरने का काम हम भी कर सकते हैं और आने वाली पीझी को वह व्य कि अमरुत काल के 25 वर्षों में कि भारत को कि अब बढ़े कहनबास पर काम करना ही होगा है अब हमारे लिए कि छोटी-छोटी चीजों में उलजना वो वक्त चला गया है कि हमें आत्मंदिर भर भारत बनाने के लक्ष को सबसे पहले परिपूर्ण करना चाहिए और हम से शुरुवात होती है हर नागरिक से शुरुवात होती है कि और आज दुनिया में भी एक समय ऐसा था कि लोग मुझे कहते थे हमारे बड़े-बड़े बुद्धी जीवी और अर्तसात्री लिखते थे कि मोदी आत्मंदिर भर की बात करता है तो और मट्निलेटरिजम के सामने चुनोती तो बन नहीं जाएगा कि ग्लोबल एकोनोमिके जमाने में ठीक तो नहीं होगा लेकिन पांच साल के भीतर भीतर देखा दुनिया भारत के आत्मंदिर भर मोडेल की चर्चा करने लगे है और कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा कि डिफैंस सेक्टर में आत्मंदिर भर हो कि एनर्जी सेक्टर की में हम अर्थ-बामदिर भर हो वह एडिपल ओई कि आज इस देश को आतम दिर्वार नहीं होना चाहिए लेकिन हमें उसे प्रेणा लेनी है पर प्राप्त तो अभी करके रहना है यह हमारा संकल पहुआ है कि आज हमारे व्यवान के दिंदर कि दुनिया में हमारे पहचान बना रहा है टियर टू एरफ्री सिटी से गाउंगरिप परिवारों से गाऊंसे देश के नोजवान देश की बेटेस औरります जीवन में हमारा नाम रोशन करेंगे हैं लेकिन देश चाहता है और देश का संकल्प होना चाहिए कि अब खेल कुद के हर पोडियम पे हमारा तिरंगा भी लहरा था होगा हमें अब पूरा दल पुरा हमारा दिमाग क्वालीटी पर फोकस करना ही होगा ताकि हम वीश्व की आशा पेक्षाओं के नुकूल और भारत के सामने मानवी के जीवन में भी क्वालीटी आफ लाइप के प्रती जो एस्पिरेशन बड़ा है उसको हम एड्रेस कर पाएं और जैसे मैंने कहां हम भागवान हैं हम उस समय काम कर रहें जब समाज अपने आप एक एस्पिरेशन सुसाइटी है हमार और भी एक भाग्य है कि हम उस समय है जब हिंदुस्तान युवा देश है हम दुनिया में सबसे ज्यादा जन आबादी वालत देश बने ही हैं लेकिन सबसे बड़ी आबादी उसमें भी सबसे युवा यह पहली बार हुआ है इस देश के पास यह यूवा शक्ति हो यूवा सामर्तफ हो तब हम हमें उसकी टालेंट पर भरोसा है हमें उसकी संकल पर शक्ती पर भरोसा है उसकी साहस में में भरोसा है और इसलिए हम चाहते हैं कि दुनिया में भारत का युवा अग्रिम पंग्ति में नजनाना चाहिए वो स्थिती प्रदा हुरी आज पुरे दुनिया को इसकी स्कील मैंड पावर की बहत बड़ी ज़रुत है और भारत भीश्व की इस आवशक्ता की पूर्ति के लिए अपने आपको सज्ज कर सकता है और उनक वाशक्ताओं को पूरी करकर के दुनिया में अपनी जगा भी बना सकता है और इसलिए विश्वक में उनकी आवशक्ता के लिए किस प्रकार के मैंट पावर की जरूरत है किस प्रकार के उनको human resource की जरूद है उसकील मैपिंग का काम भी हाई और उस के मिकी स्कील मैपिंग अनुसार भारत चेंदर स्कील डेवलप्पेंट के तरह बल दे रहे हैं और जितना जादा हम इसकील डेवलप्पेंट पो बन देंगे भारत के नौ जमानों विश्व में अपना दंग का बजाने में कोई कमी रखेगा और हिंदुस्तानी जहां गया है जहां गया है उसने अच्छाई की छाफ छोड़ी है कुछ कर गुजरी की छाफ छोड़ी है यह सामर्द हमारे इंदर पहले से पढ़ा हुआ है और हमारे पहले जो लोग गये हो है कि आपने देखा हो गए पिछली दिनों करीब डेड़ सो नर्सिंग कॉलेज एक साथ खुलने का निर्णे किया पूरे दुनिया में बहुत बड़ी रिक्वार्मेंट है नर्सिंग की हमारी बेंट में हमारी बेटियां हमारे बेटे उस छेत्र में दुनियों पहुंच सकते आ दुनिया के आवश्च्ष्रक्ताओं में भी योगदान देन केहने का तात्पड यही है हर छोटी चीद पर बारिकी से ध्यान देते हुए उस पर अपना ध्यान के इंद्रित करते हुए हमें आज एंगे बढ़ना है हमें भविष्य के लिए है सही समय पर सवी फैसली भी ल कि हम राजनीति ग्लाब नुक्षान के गणा भागित के अंदर अपने आपको बंधीद नहीं बना सकते हैं हमें तो देश के एस्पिरेशन के लिए हिम्मत के साथ नहीं निर्णे करने होते हैं कि आज कि सोलर पावर के सभल मुवमेंट कि हमारी भावी पीडी के लिए एनर्जी क्राइसिस से मुक्ती की गारंटी दे रहा है आज मिशन हाइड्रोजन आने वाले दिनों में जो एन्वार्मेंट की चिंता है जो टेक्नोलोजी में बढलाव आ रहा है उसके समाधान का रास मेरे हमारे रदय की जरूत रहती है वैसे ही आज हमारी टेक्नोलोजी चीप्स के बिना चल नहीं सकती है और सेमी कंड़क्टर उसके लिए बहुत अनिवार यह हैं उस दिशा में हम आगे जाकर के एलेक्ट्रोनिक मैनिफेक्टर में कोई रुकावत ना आए और जीवन कहीं अटक नजाए उसलिए बहुत बड़ी मात्रा में हम काम कर रहे हैं जल जीवन मीशन हर जिले में पच्चतर अमर्द सरवर हमारी भावी पीडी को हमारे बच्चे बच्चे उनको कभी पानी के बिना तरस्ता न पड़े इसकी चिंता हम आज कर रहे हैं वीश्व के बाजार म हमारा हर व्यापार कारोबार पहुंचे है है कि कॉम्पिटिटिव ताकत के साथ खड़ा रहे हैं लोगिस्टिक सीपी सिस्टिम को और अधीक कि कम खर्च वाला बनाना एफिजन बनाना उद्रीशा में बहुत नीतिया लेकर करके चल रहे हैं आज समय की मांग है कि भारत का एक ऐसा भारत के हम दिर्मान करें कि नॉलेज इनोवेशन यह समय की मांग है और दुनिया में हमें अग्रीम पंक्ति में जाने का रास्ता भी है और इसलिए पिछ्छे लिए हमने समय कि देशने एजुकेशन पॉलिशी के साथ साथ ठेकनोलोजिय के बढ़ावे के लिए हमने रिश्च अनी इनोवेशन का इक कानून भी पारित किया है ताकि हमारे देश के नौजवानों को इस इनोवेशन के और चंद्रियान तीन की सबलता के बाद देश के नौजवानों के मन में विज्ञान की तरफ आकर्शन बढ़ रहा है हमें मोका घवाना नहीं है हमारी युवा पीडी को हमने रीसर्क और इनोवेशन के लिए पूरे अवसर देने हैं और इ एक उजवाल भविश के निर्मान की नीव रखी है अगा अधर नियव बंदुगां कि सामाजे ग्ञान है यह हमारी पहली शर्प है तो बिना सामाजे ग्ञाएं बिना संतुलन बिना समभाव बिना समत्व हम इच्छित प्रणामों को घर के भीतर प्राप्त नहीं कर सकते ह लेकिन सामाजे ग्ञाएं की चर्चा बहुत सीमित बनके रह गई हमें उसको व्यापक रुपने देख रहा होगा हम किसी गरीब को कोई सुविधा दें किसी समाज में दबे कुचली व्यक्ति को सुविधा दें वो तो सामाजे ग्ञाएं के प्रक्या है लेकिन उसके घर त घर देखे बच्चोन के लिए अकर स्कूल खूल जाएं तो वो भी उसको सामाजे ग्ञाएं की मजबूति देती है उसको बिना खर्च अगर आरोग्य में सब्सक्रोट पड़े वो मिले तब जाकर कर सामाजी ग्ञाएं की मजबूति मिलती है और इसलिए जिस प्रकारते सम लेकिन वहां के नवजवानों को रोजगार के लिए दुसरे इलाके में जाना पोट रहा है यह स्थिति हमें बदलनी है हमारे देश के इस पूर्वी भाव को इलाका को सम्रुद्ध बना करके सामाजी ज्ञ्याई की मजबूती भी हमने देनी असंतुलित विकास शरीर कितना भी स्वस्त क्यों ने हो लेकिन एक उंगली को भी अगल लखमा मान गया है तो सरीर स्वस्त नहीं माना जाता है भारत कितना ही सम्रुद हो लेकिन कोई अंक उसका दुरबल रह जाए तो भारत सम्रुद्ध में पीशे हैं मानना पड़ेगा और अजिसलिए हम सरवांगीन विकास के पक्षमें, सामाजिक न्याय की उस उंचाई को प्राप्त करने के प्राप्षमें दिसामें, हमें आगे बढ़ना है, चाहे पूरी विफारत हो, चाहे नौर्थिस्थ हो, हमें उन चीजों को प्राप्त करना, और उसलिए, जोनानीती कितन कर रही हैं, और आज हंडेड डिस्थिक देश के कौने कौने में जो पीशे माने जाते थे, उसको बोज मान लिया गया था, आस्थिति ये बनी है, को हंडेड डिस्थिक अपने अपने राज्य में लीड कर रहे हैं, राज्य की एवरेज से भी उपर जा रहे हैं, और इस समाजिक नाय की इस भावना को मजबूत करते हुए, सो डिस्थिक में से आगे बढ़ करके जमीनी स्थर पर ले जाने के लिए 500 ब्लॉक तक उनको एश्परेशनल डिस्थिक ब्लॉक के नाते आइडेंटिफाय करके उसको मजबूती कर देने का काम चल रहा है, और मुझे व पिकास के नाय उर्जा केंदर बने की संभावना रखते हैं, और उस दिशा में भी हम आगे बढ़ रहे हैं, मानिये सांसदगन, आज विश्व के नजर भारत पर है, शित्युद्ध के समय हमारी पहचान कुट निरपेक्ष देश के रुप में रही, उस समय की जो जरूरत उसके जो लाब होने थे, उस समय से हम गुजरे हैं, लेकिन आप भारत का स्थान कुछ और बना है, और इसलिए उस समय गुट निरपेक्ष की अवस्ता आवशक होगी, आज हम उस नीती को लेकर के चल रहे हैं, जिस नीती को अगर हमें पहचान रहे हैं, तो विश्व मित् मित्र खोज रही है, ये प्षायद विश्व में एक भारत ने और दूरी नहीं हो सके उतनी निकड़ता, उस रास्ते पर चल करके भी हम अपने विश्व मित्र के रूप में भाव आज सभलता पुरवक आगे बढ़ा रहे हैं, और मुझे लगता है कि इसका लाप आज भार भारत को हो रहा है, भारत आज दुनिया के लिए एक स्टेबल सप्लाइचेन के रुप में उभर रहा है, और आज विश्व की ये दिरुवत है, और उस आवश्यक्ता की पूरती करने का काम, जी ट्वेंटी में भारत ग्लोबल साउट के आवाज बन करके उब रहा है, ये बीज, जी ट्वेंटी समीट में जो बीज बोया गया है, मेरे देश्वासी आने वाले समय देखेंगे, वो इसा बटबुख्षए बननने वाला है, जिसकी साया में आने वाली पीडियां सधियों तक एक गर्व के साथ अपना सीधा तान करके खड़ी रहेगी, ये मुझे विशुवाष हैृृृू। इस G20 में भहत बड़ा काम हमने क्या हैृ। बायो फिल एलाइंस काृ। हम विश्व के नेत्रूत्व करते रहे इडिशा दे रहे और विश्व को थे थे दुनिया के सभी द्रदेश देखते ही देखते उसकी सद्रस्तिता ले रहे थे और एक बहुत बड़ा अंदोलन खड़ा होने जा रहा है और जिसका नेत्रुत्व यह हमारा भारत कर रहा है कि छोटे-छोटे महादवी उनके साथ भी आर्थिक कोरिडोर बनाने के दिशा में हमने बड़ी मजबूती के साथ कदम उठाये है आदेनी बंदुगां आदेनी उप्राश्पती जी आदेनी स्पीकर महोदाए आज हम यहां से बिदाई लेकर के नए भवन में जा रहे हैं संसत के नए भवन में बैठने वाले और यह शूब है गणेश चतुर्ति के दिन बैठ रहे हैं लेकिन बैए एक आप दोनों महनुभावों को एक प्रांसना कर रहा हूं एक विचार आपके सामने रख रहा हूं मैं आशा करता हूं कि आप दोनों मिलकर के उस विचार पर जहां भी जुरुत पड़े मंधन करके कुछ निर्णे अवस करिए और मेरी प्रांतना है मेरा सुजाव है कि अब हम जब नए सदन में जा रहें तब इसकी गरिमा कभी भी कम नहीं होनी चाहिए इसे सिर्फ पुरानी प्रांवलामेंट कहकर के छोड़ दें ऐसा नहीं होना चाहिए और इसलिए मेरी प्रांतना है कि भविश्य में अगर आप सहमेती दें दोनों महावन भाव तो इसको सम्विधान सदन के रुप में जाना जाए ताकि ये हमेशा हमासे रक्स के लिए हमारी जीवन प्रेना बनी रहेगी और जब सम्विधान सदन कहेंगे तब उन महापुर्षों का याद भी उसके साथ जुड़ जाएगी जो कभी सम्विधान सभाव यहां बैठा करते थे गणमान्यने महापुर्ष बैठा करते थे और इसलिए भावी पीडी को यह तोफा भी देने का आफसर हमें जाने नहीं देना चाहिए मैं फिर एक बार इस पवित्र भूमी को प्रणाम करता हूं यहां पर जो तफस्या हुई है जन कल्यान के लिए संकल्प हुए हैं इसको परिपूर्ण करने के लिए साथ दसक से